शुरुआत करेंगे सबसे पहले बात मिजोपी के तीन राज्यों में जीत और कॉंग्रस की करारी हार के बाद बिहार में भी सियासत गर्मा गई है जेडियू के राष्टे मुखे प्रवक्ता केसी त्यागी ने कहा है कि ये महा गठबंदन की हार नहीं है ये कॉंग्रस की हाथ है उन्होंने कहा है कि कॉंग्रस ने इंडिया गठबंदन की किसी नेता से कोई सहीयोग नहीं मागा वहीं ये भी कहा कि अगर जो बैचक मलीका जुन खड़के ने 6 दसंबर को बलाई है अगर यही संपर्क एक महीने पहले करते तो शायर नतीजे कुछ और ही होते वही क्या कुछ उन्होंने कहा है आपको सुनवाते पर सरफ कॉंग्रस पार्टी की हार है उन्होंने गठबंदन के किसी भी घटक दल से ना संपर्किया ना सहयोग माना वो अपने बलबूते पर बीजेपी को हराने की योजना बना रहे थे जो एक दिवा सुपन था स्री मलिकार जुन खड़के ने 6 तारिप को इंडिया कठबंदन की बैठक बलाई है काश अब से एक मेहने पहले ये बैठक बलाई होती तो नतीजा कुछ दूसरा होता है छेत्रिये दलों के बगएर सामाजी की न्यायके दलों के बगएर समाजबादी आंदोलन के बगएर कॉंग्रेस पार्टी भारते जिनता पार्टी को नहीं हरा सकती विहार में हम और आर महारास्ट में एंसीपी और शिवसेना ये अपने अपने तरीके से वहां मजबूत विकल्प के रूप में हैं आशा है कि कॉंग्रेस पार्टी मदद करेगी हम चाहते भी हैं कॉंग्रेस पार्टी से समनवे हो लेकिन यहां पर इन छेत्रिये दलों को अधिक स्वायता और स स्यासिवायन माजी भी शुरू हो गई है काई दलों की प्रतिक्रिया आया है आपको सुन बाते हैं कि फूर सरफ कॉंग्रेस पार्टी की हार है उन्होंने गठबंदन के किसी भी घटक दल से ना संपर्क किया ना सहयोग माना वह अपने बलबूते पर बीजेपी को हराने कि अबिक रूप से अगर किसी विश्वसनिय चेहडा को आगे बढ़ाया जाएगा तो इसमें सहूलियत होती है नहीं तो ये फैसला तो है कि भाई पहले हम लोग इसको बेदखल कर दें फिर आपस में बैटके हम लोग तै कर लेंगे एक ही लक्ष है कि मिल जुलकर चुनाव लड़े और वेकेंसी क्रियेट कराले तो अगला इंकम्बेंट बहुत असानी से तै हो जाए अभी पिछले चुनावों में अभी जिस चुनाव के नतीजे आये हैं उस चुनाव में सब लोग एक नहीं हुए तो क्या हुआ जो चुनाव में हुआ और जैसे होता है सब अगलग विश्वसनियता है इसको सहर्स हमारे पार्टी के रास्ठी अद्यक्ष मलिका अरजुन खरगे जी ने स्विकार भी किया है कि यह हमारी हार है और जनता ने जो जानादेश दिया है उसका भी हम लोग सम्मान करते हैं जितनी भी हमारे सीटे आई हैं हमारे वरकर ने जितने ही मंदारी से पार्टी के लिए काम किया है उनको उन्होंने धन्यवाद दिया है तो राजनित में तो जीतहार होते रहती है आरोप परत्यारोप का समय नहीं है इंडी गडवंदन की बात होती है तो भारती राष्टी कांग्रिस के पड़िनाम जब खराब होते है तो ये वो अलग हो जाते है तो आप समझ सकते हैं कि इंडी गडवंदन में एक भगदर है और मुझे लगता है कि इंडी गडवंदन जो एक स्वरूप लेने का और सफल प्रयास कर रहा था तो अब वह स्वरूप में नहीं ले पाएगा केसी त्यागी जी जो लंबी लंबी बातें करते हैं कि कांग्रेस ने सहयोग नहीं मंगा तो दूसरे राजियों में जनता दर उनाइटिट कितना सहयोग करेंगे यह कांग्रेस को पता है चार राजियों के जो कल्चुनाब प्रिणाम आये तो कांग्रेस पार्टी को तीन राजियों में हार का सामना करना पड़ा और मेरा मत साफ है कि यह इंडिया कठोंधन की हार नहीं कांग्रेस पार्टी की हार है कांग्रेस पार्टी को आतमन्धन करनी चाहिए इंडिया कठों मन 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 से कहता हूं कि इसमें राहुल गांधी की हार नहीं है यहार कमल नात्य जी की है असो गहलोजी की हार है और इसको बारीकी से मंथन करने की अब सकता है कि तीन राद